नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल कौशल्या देसी किचन में हार्दिक स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ दुर्गा पूजा स्पेशल रेसिपी। ये मिल्क वाली केक बनाने का रेसिपी बेहद ही टेस्टी और बेहद ही हेल्दी बनता है। आप इसे नवरातन में भी बनाकर खा सकते हैं, ये फास्टिंग के समय भी आप खा सकते हैं। बेहद ही हेल्दी और बेहद ही टेस्टी। यहाँ पर मैंने दूध लिया तीन लीटर और बिल्कुल इसमें पानी नहीं है, घर का दूध है। और इसे हमने गर्म कर लिया है और देख सकते हैं काफ़ी मलाई है इसमें, यानी कि जो घी हम निकालते हैं ना वो काफ़ी है इसमें। तो चलिए इसे हम और सामान ले लेते हैं। चीनी हमने दो सौ ग्राम लिया है और एक नींबू लिया है, कागजी नींबू। अब इसके बाद हम लेते हैं एक कढ़ाई। कढ़ाई हमने अल्युमिनियम के लिया है, आपके पास लोहे का भी कढ़ाई हो तो ले सकते हैं, नॉन स्टिक कढ़ाई बिल्कुल मत लीजिएगा। तो इसमें हम डाल देंगे दूध। दूध को हमें हाई फ्लेम पर ही इसे पकाना है क्योंकि काफ़ी टाइम लगेगा। तीन किलो पानी का दूध जो होता है दूध, उसका पानी हमें ख़त्म करना है। इसमें हम नींबू डालेंगे, नींबू का रस एक जगह बिल्कुल नहीं डालना है, हल्के हाथों से इसे घुमा घुमा कर डालना है इसमें छोटे छोटे बूंदे बने। मिल्क बनाने के लिए इसी तरह से हमें डालना है। और इसमें हम दो से तीन चम्मच घी का इस्तेमाल करेंगे क्योंकि हमारे दूध में तो पहले से ही घी है ज़्यादा, तो यहाँ हम ज़्यादा घी नहीं डालेंगे। तो बस ये तीन चम्मच हमने डाल दिया है। इस तरह से जो हमारा दूध है बिल्कुल चिपकेगा नहीं और हमारा केक जो है milk cake बहुत ही बढ़िया बनेगा। तो ये देखिए, अब इसी में चीनी हम इसी समय डाल देंगे और इसे चलाते रहेंगे। दोस्तों, अगर आपने हमारा कलाकंद बनाने का रेसिपी नहीं देखा है तो आई बटन पर उसका लिंक दिया हुआ है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। इसे हमें लगातार चलाना है। इसे बनाने के लिए थोड़ा समय लगता है क्योंकि हमें दूध का पानी जो है उसे उड़ाना है। तो इसे हाई फ्लेम पर ही हम लगातार चलाएंगे, कहीं नहीं जाएंगे। और ये देखिए, काफ़ी दूध का पानी सूख चुका है और काफ़ी घी दिख रहा है। इसे आसानी से हमें चलाना है। ये बढ़िया से ये जले नहीं बिल्कुल, इस बात का बिल्कुल ध्यान रखना है। तो ये देखिए काफ़ी थिंक हो चुका है। अब देखिए, आप विनेगर से भी इसे इसमें डाल सकते हैं, इस तरह से छोटे छोटे बूंदे बना सकते हैं। तो जब भी विनेगर डालें तो हाथ से छींटा मार मार कर डालें, एक जगह नहीं डालना है और इसको चम्मच से बिल्कुल नहीं डालना है, बस उंगलियों को छींटा मार मार कर डालें। तो ये देखिए, इसमें हमने नींबू डाला है तो आप देख सकते हैं कि छोटे छोटे बूंदें बनने स्टार्ट हो गया है। ये देखिए दोस्तों, अगर आपने हमारा कलाकंद बनाने का रेसिपी नहीं देखा है तो आई बटन पर उसका लिंक दिया हुआ है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। यहाँ पर इलायची हमने पाँच लिया है, इसे हम कूट लेंगे और कूट कर डालेंगे, छिलका बिल्कुल नहीं डालेंगे। आप इसके जगह इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए, हमने कूट लिया है इसे और इसे डाल दिया है। इसे चलाते रहेंगे लगातार।
ये देखिए दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे रेसिपी को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए कि आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाएगा। और बेल वाली घंटी बिल्कुल दबाना मत भूलिएगा। तो ये देखिए छोटे छोटे दाना इसमें बनना स्टार्ट हो चुका है और ये काफ़ी थिक हो चुका है। बस अब थोड़े समय के लिए और बचा है, इसे हमें लगातार चलाना है, तभी जाकर ये बनकर रेडी होगा। दोस्तों आप हमें फेसबुक में भी फॉलो कर सकते हैं और इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं। काफ़ी थिक हो चुका है, तो इससे हमें ध्यान रखना है कि ज़्यादा हमें इसे रसदार नहीं उतारना है, यानी कि ज़्यादा ढीला नहीं उतारना है और ज़्यादा कड़ा भी नहीं उतारना है। हमें सही समय पर उतारना है, तभी हमारा परफेक्ट जो है milk cake बनेगा। इसे चलाते रहेंगे। अभी थोड़ा पानी इसमें बचा है, इसे लगातार चलाना है। अब यहाँ पर मैंने गड्ढे वाला थाली ले लिया है और इसमें हम घी लगा देंगे। तो ये देखिए मेरे पास केक केक बनाने वाला कंटेनर नहीं है, तो मैं इसे थाली में ही जमा लेती हूँ। गड्ढे वाला थाली है तो इसमें हम साइड साइड में इस तरह से घी लगा देंगे कि चिपकेगा नहीं और निकालने में बिल्कुल आसान होगा। हम सोचते रहते हैं कि कैसे क्या बनाएं और दिमाग नहीं लगता है कि कैसे हमें बनाना है, तो आप इस तरह थाली में भी इसे बना सकते हैं। बहुत बनाना आसान है और ये हेल्दी भी बनता है। फास्टिंग में ये बहुत ही अच्छा खाने में लगता है। आप किसी त्यौहार में इसे बना सकते हैं, कभी भी बनाकर खा सकते हैं। और ये देखिए ये जमने के लिए बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो चलिए इसे हम जमाते हैं। ये देखिए यहाँ पर मैंने डाल दिया है और ये देखिए इसे हम डालकर अच्छे से सेट होने के लिए रखेंगे। इसे हमें नौ से दस घंटे के लिए इसे रखना है किसी ऐसे जगह पर जहाँ पंखा ना चलता हो। तो ये देखिए इसे हम अच्छे से इसे ढक देंगे, किसी भी थाली से, प्लेट से इसे ढक कर और एक कपड़े से इसे गर्म कपड़ा से ढक देंगे, इसमें हवा बिल्कुल ना लगे और कम से कम ये आठ से नौ घंटे के लिए गर्म रहे। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक थाली रख दिया है और इसके बाद मैंने एक तौलिया लगा दिया इस पर से कि ये बिल्कुल गर्म रहे और ठंडा बिल्कुल ना हो। और यहाँ पर पंखा भी हम नहीं चलाएंगे। तो चलिए ये जमने के लिए हमने रख दिया है। यहाँ पर मैंने आठ से नौ घंटा हो चुका है। चलिए निकाल कर देखते हैं कि ये जमा है कि नहीं। तो चलिए चेक करते हैं कैसा बना है हमारा milk cake. और ये देखिए, चलिए इसका हम कपड़ा पहले हटा लेते हैं जो हमने तौलिया डाला था। और ये तौलिया मैंने काफ़ी फोल्ड कर कर के डाला है कि काफ़ी देर तक ये गर्म रहे। तो ये देखिए अभी भी हल्का गुनगुना है हमारा। और ये देखिए काफ़ी अच्छे से ये सेट हो चुका है। तो यहाँ पर मैंने एक चाकू लिया है और साइड साइड से पहले चाकू से हमें इस तरह से निकालना है। तो ये देखिए देख सकते हैं कि कितना बड़ा बना है हमारा milk cake, बहुत ही ज़्यादा। और ये देखिए दुर्गा पूजा आए और हम milk cake ना बनाएं ऐसा नहीं हो सकता है। ये बनकर रेडी हो चुका है। अब इस तरह से हमने दूसरे थाली में पलट दिया है और इस तरह से ठोकेंगे, हल्के हाथों से ठोकेंगे तो ये बिल्कुल छूट जाएगा। तो ये देखिए छूट चुका है और बहुत बढ़िया कलर भी आया है और ये अच्छे से रेडी हो चुका है जमकर। जब भी हम मार्केट में ख़रीदने जाते हैं बहुत पैसा लगता है और उतना हम ख़रीद नहीं पाते हैं जितना हमने घर में बनाया है बहुत ही कम खर्चे में। बस थोड़ी सी मेहनत लगता है और काफ़ी सारी मिठाइयाँ बनकर रेडी हो जाता है। तो ये देखिए अच्छे से ये सेट हो चुका है कट करने के लिए। तो आप जैसा शेप चाहें वैसे शेप में इसे काट सकते हैं, छोटा बड़ा जैसा भी आप काटना चाहें। ये अच्छे से सेट हो चुका है बढ़िया से। तो ये देखिए हमने चाकू लिया है, चाकू की मदद से इसे कट करेंगे। बहुत ही हेल्दी और बेहद ही ज़्यादा टेस्टी ये बनकर रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं कितना बनाना आसान है, बस कुछ ही बातों का फॉलो करना है और झट से हमारे घर में ये मिठाइयाँ बनकर रेडी हो चुका है मिल्क वाला। और ये बेहद ही हेल्दी है, कोई भी मिलावट नहीं है, सिर्फ ये दूध से चीनी से बना हुआ है। और ये देखिए कितनी सॉफ्ट है और कितनी ये टेस्टी है। तो चलिए इस तरह से हम काट लेते हैं। आप भी दुर्गा पूजा में इसी तरह से मिठाइयाँ बनाएं और पूरे परिवार में मिठास लाएं और इसी तरह से मिठाइयाँ बांटें दुर्गा पूजा के शुभ अवसर पर। तो ये देखिए इस तरह से हम काट लेते हैं अच्छे से और काट कर हम एक निकाल कर दिखाएंगे कि ये कैसा बना है। तो चलिए इसे निकालते हैं। निकालना भी बहुत ही आसान है। ये देखिए, चलिए एक साइड से हम निकालते हैं। ये देखिए आप देख सकते हैं कि कितनी जालीदार ये बना है मिल्क वाला केक। ये देखिए कितनी आसानी से ये बन चुका है और कितने कम खर्चों में ये हमारा बनकर रेडी हो चुका है। बिल्कुल दानादार है ये और स्पॉन्जी है, देख सकते हैं एकदम बहुत ही परफेक्ट ये बना है। चलिए परोस कर दिखाते हैं कि कैसा ये बना है। ये गाय का दूध से बना है, शुद्ध गाय का दूध से। ये देखिए कितना बढ़िया कलर भी आया है और कितना ये टेस्टी बना है। आप भी दुर्गा पूजा के शुभ अवसर पर इसी तरह से milk cake बनाएं और दुर्गा पूजा को एंजॉय करें। और ये देखिए इस तरह से आप इस पर पिस्ता बादाम कुछ भी जो मन हो वो आप इससे डेकोरेट कर सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी और आप भी अपने घर में ज़रूर ट्राई करिएगा। milk cake बेहद ही टेस्टी बनता है और ये बेहद ही हेल्दी बनता है और बहुत ही कम खर्चों में। और दुर्गा पूजा अच्छे से इंजॉय कीजिएगा। फिर से मिलती हूँ एक नए रेसिपी।